हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं raj yadav और एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है smart cg update YouTube channel पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग छत्तीसगढ़ में आरक्षण का मुद्दा जो चल रहा है उससे रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट देखने वाले हैं। आज का अपडेट क्या है, साथ ही यहाँ पर हम लोग और भी जो है अपडेट्स यहाँ पर देखेंगे। जी हाँ दोस्तों, रोस्टर पालन के लिए हर विभाग में अब जो है जांच प्रकोष्ठ बन जो है बनाया जाएगा। इसकी घोषणा सीएम ने की है, मुख्यमंत्री जी ने की है और अब जो है हर प्रत्येक सरकारी विभाग में जांच प्रकोष्ठ बनाया जाएगा रोस्टर के पालन के लिए। साथ ही दोस्तों चीफ मिनिस्टर ने यानी मुख्यमंत्री जी ने कहा है कि निश्चित रहे बत्तीस प्रतिशत आरक्षण लाभ दिलाने हमारी सरकार संकल्पित। ठीक है, तो ये जो है किस किस परिप्रेक्ष्य में कहा गया है, इस वीडियो में पूरी जानकारी हम लोग देखने वाले हैं। आगे के वीडियोस जो है देखने के लिए चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करके जरूर रख लीजिएगा, क्योंकि इस तरह के वीडियोस रेगुलर बेसिस पर अपडेट आप लोगों के लिए होता रहता है। बगल वाले बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी सेट कर दीजिएगा, ताकि जब भी आगे वीडियोस अपलोड की जाए तो तुरंत आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलिए देखते हैं आज का पहला अपडेट। यहाँ पर आप देख सकते हैं पेपर में छपी खबर के अनुसार जो है सरकारी विभागों में रोस्टर पालन के लिए बनाया जाएगा जांच प्रकोष्ठ, ये कहा है सीएम भूपेश बघेल जी ने। और जो है अब सभी सरकारी विभागों में रोस्टर पालन के लिए जांच प्रकोष्ठ बनाने की घोषणा की है और जांच प्रकोष्ठ जो है बनाई जाएगी। ठीक है, यहाँ पर देख सकते हैं आदिवासी समाज के प्रतिनिधियों से सीएम ने कहा बत्तीस फीसदी आरक्षण हर हाल में देंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ खबर में ये बताया गया है कि आदिवासी समाज के लोगों को भरोसा दिलाते हुए कहा है कि बत्तीस प्रतिशत जो आरक्षण है वो आपको हर हाल में मिलकर ही रहेगा। मुख्यमंत्री जी ने आदिवासियों की मांग पर सभी विभागों में रोस्टर का नियमित रूप से पालन के लिए जांच प्रकोष्ठ करने के गठन की घोषणा भी की है। तो यहाँ पर साफ तौर पर यह बताया गया है कि सारे सरकारी विभागों में जो है रोस्टर पालन के रोस्टर का जो नियमित रूप से पालन के लिए जाँच प्रकोष्ठ बनाई जाएगी। साथ ही सीएम ने कहा है कि सहकारिता में हर समुदाय के लोगों को भी प्रतिनिधित्व दिलाया जाएगा। मुख्यमंत्री ने सीएम हाउस में राज्य भर से पहुंचने वाले आदिवासी समाज के प्रतिनिधि मंडल से चर्चा करते हुए यह बातें कही हैं। अब दोस्तों यहाँ पर अब तक जो है आरक्षण मामले में क्या क्या चीज़ें हुई है उसके बारे में यहाँ दिया हुआ है। आप देख सकते हैं कि दो हज़ार बारह में आरक्षण के अनुपात में जो है बदलाव किया गया था राज्य सरकार के द्वारा। इसके तहत जो है अनुसूचित जनजाति का आरक्षण बीस से बढ़ाकर बत्तीस फीसदी किया गया था और वहीं अनुसूचित जनजाति का जो आरक्षण है वो सोलह से घटाकर बारह फीसदी किया गया था। ठीक है, तो यहाँ पर देख सकते हैं छत्तीसगढ़ हाईकोर्ट ने उनतीस सितंबर को इस फैसला सुनाते हुए उसने इस आरक्षण जो प्रतिशत था उसको अंठावन प्रतिशत से घटा करके अब फिफ्टी परसेंट तक ही आरक्षण मिल सकता है किसी राज्य में, ऐसा कहा है। ठीक है, तो इसी का जो है पालन करते हुए फिलहाल जो है अभी आरक्षण रोस्टर छत्तीसगढ़ में समाप्त कर दिया गया है, क्योंकि अभी जो नया आरक्षण रोस्टर है किस रोस्टर के हिसाब से आरक्षण देना है ये अभी तय नहीं किया गया है। शिक्षण संस्थाओं में भी जो है आरक्षण फिलहाल जो है ख़त्म है और वैकेंसियां रुक गई हैं। जो शिक्षा संस्थानों में एडमिशन वगैरह होते हैं वो सभी चीज़ें अभी रुकी हुई हैं। विशेष सत्र बुलाएंगे ये कहा है सीएम ने।
सीएम ने कहा है कि संविधान द्वारा अनुसूचित जनजाति को दिए गए सभी अधिकारों का संरक्षण किया जाएगा। उन्होंने कहा कि आदिवासियों को बत्तीस प्रतिशत आरक्षण देने के लिए जो भी आवश्यक कदम होगा वह उठाया जाएगा। आवश्यक हुआ तो विधानसभा में विशेष सत्र बुलाकर अध्यादेश भी लाएंगे। तो ये कहना है चीफ मिनिस्टर यानी कि मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी का कि अगर आवश्यकता पड़ी तो विधानसभा में विशेष सत्र बुलाकर अध्यादेश भी लाया जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने कल शाम को जो है ट्विटर, अपने ट्विटर हैंडल पर भी, अपने फेसबुक पेज पर भी एक बहुत ही महत्वपूर्ण घोषणा यहाँ पर की है कि आदिवासियों की मांग पर आवश्यक पहल करते हुए समस्त शासकीय विभागों में रोस्टर के नियमित रूप से पालन के संबंध में जांच के लिए प्रकोष्ठ का गठन किया जाएगा। गठन करने की घोषणा करता हूँ। और साथ ही ये भी कहा है कि राज्य में आरक्षण के मामले में आदिवासी साथी निश्चिंत रहें। उन्हें निश्चिंत रहने के लिए उन्होंने कहा है क्योंकि बत्तीस प्रतिशत आरक्षण लाभ दिलाने के लिए हमारी सरकार कृत संकल्पित है, ये कहा है मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी ने। तो इस प्रकार का ये अपडेट था। उन्होंने आदिवासी जो आरक्षण है उसको बत्तीस प्रतिशत ही रहने के लिए जो है कृत संकल्पित होने की बात कही है और ये भी कहा है कि वो निश्चिंत रहें, उनका जो आरक्षण बत्तीस प्रतिशत है वो उनको मिलकर रहेगा। ठीक है, तो आज के इस अपडेट में इतना ही था। आई होप आप आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। लाइक और शेयर अपने सभी दोस्तों तक जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।